नमस्कार दोस्तों, आज कोरोना के आगे मानवता बेबस होती दिखाई दे रही है। उस कोरोना संक्रमित मृतक के शव को 20 घंटों के बाद दो गज की जमीन नसीब हुई। चलिए जानते हैं विस्तार से। कोरोना पॉजिटिव शख्स के शव को दफना दिया गया है। प्रशासन की निगरानी में देर रात को यह किया गया। इस पूरी कार्रवाई के दौरान स्वास्थ्य विभाग से जुड़े लोग और मृतक के परिवार के करीबी सदस्य मौजूद रहे। जानकारी के मुताबिक प्रशासन ने शव को हिंदपीढ़ी के वार्ड नंबर 22 के बच्चा कब्रिस्तान में दफनाया है। इस पूरी कार्रवाई को प्रशासन ने बेहद ही गुपचुप तरीके से अंजाम दिया। देर रात करीब दो बजे शव को कब्रिस्तान लाया गया। इस दौरान प्रशासन के लोग साथ थे और फिर अगले कुछ घंटों में शव को दफना दिया गया। गाइडलाइन के अनुसार शव को करीब 20 मीट 20 फीट की गहराई वाले कब्र में डाला गया। इससे पहले कब्र को सैनिटाइज किया गया और फिर जेसीबी से मिट्टी डालकर ढक दिया गया। इसके साथ ही मिट्टी में शामिल चार परिजनों को क्वारंटाइन में रखा गया। दरअसल हिंदपीढ़ी के रहने वाले एक शख्स की मौत कोरोना की वजह से रविवार सुबह को हो गई थी। इसके बाद प्रशासन के लोग शव दफनाने के लिए पहले बड़गाई के एक कब्रिस्तान पहुंचे, लेकिन कब्र की खुदाई होने से पहले ही लोगों को इनकी भनक लग गई और लोगों ने वहां पहुंचकर हंगामा करना शुरू कर दिया। हंगामे को देखते हुए प्रशासन ने शव को वहां नहीं दफनाने का फैसला लिया। इसके बाद प्रशासन ने बरियातू के जोड़ा तालाब के पास एक कब्रिस्तान में शव दफनाने का फैसला किया, लेकिन वहां भी विरोध करने लगे लोग, जिसके बाद प्रशासन रातू कब्रिस्तान में शव दफनाने की तैयारी करने लगा। लेकिन प्रशासन कुछ करता उससे पहले ही स्थानीय लोग हंगामा पर उतर आए। भारी संख्या में लोग अपने घरों से निकलकर सड़क पर आ गए। प्रशासन के लोग काफी देर तक उन्हें समझाने की कोशिश करते रहे, लेकिन वो नहीं माने। हंगामा बढ़ता देख प्रशासन ने लोगों को रातू कब्रिस्तान में शव न दफनाने का आश्वासन दिया। इसके बाद लोग मान गए और फिर अपने अपने घरों में वापस चले गए। रविवार दोपहर शुरू हुआ हंगामा देर शाम तक चला। इस दौरान शव कई घंटों तक एम्बुलेंस में पड़ा रहा। प्रशासन इन घटनाओं के देखते हुए बेहद ही गुपचुप तरीके से इसको अंजाम देने का फैसला किया। बड़े अधिकारियों ने शव को दफनाने के लिए पहले नई जगह की तलाश की और फिर देर रात कब्र की खुदाई शुरू की। इसके बाद करीब दो से तीन बजे के बीच शव को पूरी प्रक्रिया के साथ दफना दिया गया। चलिए जानते हैं कि डब्ल्यू एच ओ की क्या गाइडलाइंस है अंतिम संस्कार को लेकर। शव को उसकी आस्था के अनुसार जलाया या दफनाया जा सकता है। शव का पोस्टमार्टम किए बिना ही अंतिम संस्कार होना चाहिए। अंतिम संस्कार में भीड़ ना लगाएं। शव को जलाने या दफनाने में सुरक्षा के मानकों का पालन करना है। परिजन चाहें तो निश्चित दूरी बनाकर शव को देख सकते हैं, लेकिन शव को छूना या चूमना वर्जित है। पैक किए गए शव को सिर्फ सुरक्षा कवच में रखा जा सकता है। सुरक्षा कवच में रखने वाले कर्मचारी ही परिजनों को मृतक का चेहरा दिखा सकते हैं। शव को नहलाना मना है। शव को दफनाने या जलाने के समय धार्मिक क्रियाएं जैसे जनाजे की नमाज या मंत्रोच्चारण हो सकता है। शव को जलाने के बाद उसकी राख ली जा सकती है, कोई खतरा नहीं है। शव को दफनाने वाली जगह को कुछ दिनों के लिए एहतियातन सुनसान छोड़ दिया जाना चाहिए। ये डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस है अंतिम संस्कार को लेकर। धन्यवाद।